बच्चों, आज हम देखेंगे एनसीईआरटी class-7 की हिंदी की पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है वसंत भाग 2, और इस पुस्तक का 14वां पाठ है जिसका शीर्षक है khaan paan ki badalti tasveer। इस पाठ को लिखा है प्रयाग शुक्ल जी ने और आज हम इसी पाठ से संबंधित अभ्यास प्रश्न देखने वाले हैं। अभ्यास प्रश्न जिन शीर्षकों के अंतर्गत देखेंगे वो हैं, पहला बहुविकल्पीय प्रश्न एवं उत्तर के रूप में, जिसे आप एमसीक्यू फॉर्म में भी कह सकते हैं, और दूसरा है प्रश्न एवं उनके उत्तर। तो आइए शुरू करते हैं। पहला है, दिए गए बहुविकल्पीय प्रश्नों के सही विकल्प चुनिए। यहाँ पर एक प्रश्न दिया जाएगा, उससे संबंधित चार विकल्प होंगे, उनमें से जो सबसे सही विकल्प है उस पर आपको निशान लगाना है। इस वीडियो में जितने भी प्रश्न दिए गए हैं उनके उत्तर आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो आइए एक एक करके प्रश्नों को पढ़ना शुरू करते हैं। पहला है, ढोकला गाठिया किस राज्य के स्थानीय व्यंजन है? विकल्प हैं क बिहार, ख पंजाब, ग गुजरात, घ महाराष्ट्र। सही उत्तर है ग गुजरात। दूसरा प्रश्न है, व्यंजनों में सूखे मेवे का प्रयोग करने से पहले लोग चार बार क्यों सोचते हैं? विकल्प हैं क खाने का स्वाद बिगड़ जाता है, ख सूखे मेवे सुपाच्य नहीं हैं, ग सूखे मेवों को पकाने में बहुत समय लगता है, घ सूखे मेवे बहुत महंगे मिलते हैं। सही उत्तर है घ सूखे मेवे बहुत महंगे मिलते हैं। तीसरा प्रश्न है, कौन सी चीज आज घर घर में विज्ञापन के माध्यम से जगह बनाती जा रही है? विकल्प हैं क ढोकला, ख पारंपरिक नमकीन, ग आलू चिप्स, घ मिठाइयाँ। सही उत्तर है ग आलू चिप्स। चौथा प्रश्न है, मुंबई और दिल्ली के कौन से दो व्यंजनों की मांग पहले की तुलना में बढ़ी है? विकल्प हैं क ब्रेड पकौड़ा और ढोकले की मांग, ख पाव भाजी और छोले कुलचे की मांग, ग इडली डोसा और पाव भाजी की मांग, घ रगड़ा पेटिस और बटाटा वड़ा की मांग। सही उत्तर है ख पाव भाजी और छोले कुलचे की मांग। पांचवा प्रश्न है, आधुनिक खान पान की संस्कृति को कैसी संस्कृति कहा जा रहा है? विकल्प हैं क स्वस्थ संस्कृति, ख पश्चिमी संस्कृति, ग एकल संस्कृति, घ मिश्रित संस्कृति। सही उत्तर है घ मिश्रित संस्कृति। छठवां प्रश्न है, किनके जीवन में अन्य प्रदेशों के व्यंजन पकवान अपनी जगह बना चुके हैं? विकल्प हैं क उच्च वर्गीय जीवन में, ख मध्य वर्गीय जीवन में, ग निम्न वर्गीय जीवन में, घ इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है ख मध्य वर्गीय जीवन में। सातवां प्रश्न है, उद्योग धंधों, नौकरियों और तबादलों का खान पान पर क्या असर पड़ा है? विकल्प हैं क खान पान एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश पहुंची हैं, ख अपने पारंपरिक भोजन लोग भूलते जा रहे हैं, ग लोग स्थानीय भोजन खाने के लिए मजबूर हैं, घ लोगों के स्वाद एवं रुचि में बदलाव आ रहा है। सही उत्तर है क खान पान एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश पहुंची है।
आठवां प्रश्न है, कौन सा विदेशी व्यंजन अब किसी के लिए अजनबी नहीं रह गया है? विकल्प हैं क डोनट्स, ख चाइनीज नूडल्स, ग केक, घ पेस्ट्री। सही उत्तर है ख चाइनीज नूडल्स। नौवां प्रश्न है, खान पान की मिश्रित संस्कृति से युवा पीढ़ी को क्या लाभ हुआ है? विकल्प हैं क स्थानीय व्यंजन अब उनके लिए अनुपयोगी हो गए हैं, ख वे देश विदेश के व्यंजनों को जान गए हैं, ग उन्हें विदेशों में खाने पीने में कोई परेशानी नहीं होती है, घ नए व्यंजनों के प्रति अरुचि जागी है। सही उत्तर है ख वे देश विदेश के व्यंजनों को जान गए हैं। दसवां प्रश्न है, अंग्रेजी राज में ब्रेड की क्या स्थिति थी? विकल्प हैं क गांव-गांव में अंग्रेजों द्वारा बांटी जाती थी, ख हर दुकान में आसानी से मिल जाती थी, ग केवल विशेष लोगों तक ही सीमित थी, घ बहुत महंगी होती थी। सही उत्तर है ग केवल विशेष लोगों तक ही सीमित थी। ग्यारहवां प्रश्न है, खान पान की संस्कृति में आने वाले बदलाव का परिणाम क्या रहा? क व्यंजनों की उपलब्धता में कमी आई है, ख कुछ व्यंजन अपने राज्यों तक ही सीमित रहे, ग राज्यों के विशेष व्यंजन हर शहर में उपलब्ध हैं, घ व्यंजनों का स्वाद लेने लोग दूसरे राज्य में जाने लगे। सही उत्तर है ग राज्यों के विशेष व्यंजन हर शहर में उपलब्ध हैं। बारहवां प्रश्न है, देशी विदेशी व्यंजनों को क्यों अपनाया जा रहा है? विकल्प हैं क पकाने की सामग्री आसानी से मिल जाती है, ख कम समय में पकाया जा सकता है, ग कम खर्च में तैयार हो जाते हैं, घ एक बार पकाकर बहुत दिनों तक खाया जा सकता है। सही उत्तर है ख कम समय में पकाया जा सकता है। तेरहवां प्रश्न है, किस चीज का चलन बड़े शहरों में खूब बढ़ रहा है? विकल्प हैं क मांसाहारी भोजन का चलन, ख शाकाहारी भोजन का चलन, ग फास्ट फूड का चलन, घ पारंपरिक भोजन का चलन। सही उत्तर है ग फास्ट फूड का चलन। चौदहवां प्रश्न है, स्थानीय व्यंजनों को किस नाम से पुकारने का चलन बढ़ गया है? विकल्प हैं क परंपरागत भोजन, ख एथनिक, ग स्वादिष्ट थाली, घ ओल्ड इज गोल्ड. सही उत्तर है ख एथनिक। पंद्रहवां प्रश्न है, मौसम के अनुसार फलों खाद्यान्नों से बनने वाले व्यंजन और पकवान अब क्यों नहीं बनाए जाते? विकल्प हैं क लोग मेहनत नहीं करना चाहते, ख लोगों को बनाने का तरीका नहीं मालूम है, ग लोगों को उनका स्वाद अच्छा नहीं लगता, घ लोगों के पास बनाने का समय नहीं है। सही उत्तर है घ लोगों के पास बनाने का समय नहीं है। सोलहवां प्रश्न है, युवा पीढ़ी इनमें से किसके बारे में बहुत अधिक जानती है? विकल्प हैं क स्थानीय व्यंजनों के बारे में, ख खान पान की भारतीय संस्कृति के बारे में, ग नए विदेशी व्यंजनों के बारे में, घ इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है ग नए विदेशी व्यंजनों के बारे में। सत्रहवां प्रश्न है, कितने वर्षों से खान पान की संस्कृति में एक बड़ा बदलाव देखा जा सकता है?
विकल्प हैं क दस बीस वर्षों से, ख पंद्रह बीस वर्षों से, ग पाँच दस वर्षों से, घ दस पंद्रह वर्षों से। सही उत्तर है घ दस पंद्रह वर्षों से। अठारहवां प्रश्न है, नई पीढ़ी को स्थानीय व्यंजनों के बारे में कितना ज्ञान है? विकल्प हैं क वे उन्हें रुचि से खाते हैं, ख उनके बारे में वे बहुत कम जानते हैं, ग उनके स्वाद से पूरी तरह वाकिफ हैं, घ उनका स्वाद उन्हें नहीं भाता। सही उत्तर है ख उनके बारे में वे बहुत कम जानते हैं। उन्नीसवां प्रश्न है, मथुरा के पेड़े और आगरा के पेठे नमकीन में पहले वाली बात क्यों नहीं रह गई है? विकल्प हैं क लोगों ने बनाना छोड़ दिया, ख गुणवत्ता पहले जैसी नहीं है, ग बहुत कम दुकानों में उपलब्ध है, घ बहुत महंगी हो गई है। सही उत्तर है ख गुणवत्ता पहले जैसी नहीं है। बीसवां प्रश्न है, उत्तर भारत की ढाबा संस्कृति का क्या असर हुआ है? विकल्प हैं क धीरे धीरे नष्ट हो गई, ख स्थान विशेष तक सीमित हो गई, ग पूरे देश में फैल गई, घ केवल उत्तर भारत में ही है। सही उत्तर है ग पूरे देश में फैल गई। इक्कीसवां प्रश्न है, स्थानीय व्यंजनों को लोगों ने खाना क्यों छोड़ दिया है? विकल्प हैं क व्यस्तता के कारण, ख उनके खराब स्वाद के कारण, ग उन्हें बनाने में लगने वाले समय के कारण, घ आधुनिकता के कारण। सही उत्तर है घ आधुनिकता के कारण। बाईसवां प्रश्न है, आने वाले समय में खान पान की मिश्रित विविध संस्कृति का विकास कैसा होने वाला है? विकल्प हैं क और अधिक विकसित होगा, ख धीरे धीरे यह खत्म हो जाएगा, ग कुछ वर्गों के लोग ही इसे पसंद करेंगे, घ लोग अपने स्थानीय व्यंजनों की तरफ ही जाएंगे। सही उत्तर है क और अधिक विकसित होगा। तेईसवां प्रश्न है, कौन से खाद्य पदार्थ पहले उत्तर भारत के हर गली मोहल्लों की दुकानों में आसानी से मिला करते थे? विकल्प हैं क मिठाइयाँ और नमकीन, ख रोटी चावल दाल सब्जी, ग पूरी कचौरी जलेबी समोसे, घ गाठिया ढोकला पाव भाजी। सही उत्तर है ग पूरी कचौरी जलेबी समोसे। चौबीसवां प्रश्न है, कई बार चीजों का असली और अलग स्वाद हम क्यों नहीं ले पाते? विकल्प हैं क अपने स्वाद में आए बदलाव के कारण, ख मिश्रित संस्कृति के कारण, ग खाने के प्रति अपनी अरुचि के कारण, घ अपने स्वास्थ्य के कारण। सही उत्तर है ख मिश्रित संस्कृति के कारण। पच्चीसवां प्रश्न है, स्थानीय व्यंजन अब हमें कहाँ खाने को मिलते हैं? विकल्प हैं क केवल घरों में, ख दादी नानी के घर में, ग पांच सितारा होटलों में, घ ढाबों में। सही उत्तर है पांच सितारा होटलों में। तो यहाँ पर बहुविकल्पीय प्रश्न और उत्तर खत्म होते हैं। आइए देखते हैं इस पाठ से संबंधित कुछ प्रश्न और उनके उत्तर। पहला प्रश्न है, पिछले कुछ वर्षों में हमारे खान पान की संस्कृति में क्या बदलाव आया है? उत्तर है, पिछले कुछ वर्षों में हमारे खान पान की संस्कृति में बहुत बदलाव आया है। देश में खान पान के आधार पर मेलजोल बढ़ा है। दक्षिण भारत और उत्तर भारत के स्थानीय व्यंजनों का स्वाद अब देश के किसी भी कोने में लिया जा सकता है। विदेशी व्यंजन भी भारतीय स्वाद का हिस्सा बन गए हैं। दूसरा प्रश्न, देश में खान पान की संस्कृति में बदलाव के प्रमुख कारण क्या हैं? उत्तर है, आज़ादी के बाद लोग अपनी नौकरी और उद्योग धंधों के कारण एक प्रांत से दूसरे प्रांत जाने लगे। लोगों का एक दूसरे से मिलना जुलना हुआ और खान पान के नए तौर तरीकों और स्वाद से परिचित हुए। जो चीज़ें उन्हें पसंद आई वे उन्हें अपने साथ अपने प्रदेश ले गए। इस तरह से देश में खान पान की मिश्रित संस्कृति का जन्म हुआ। प्रश्न तीन, स्थानीय व्यंजनों के प्रति लोगों का आकर्षण कम क्यों होता जा रहा है? उत्तर है, लोगों की व्यस्तता और बढ़ती महंगाई के कारण कुछ स्थानीय व्यंजनों के प्रति लोगों का आकर्षण कम होता जा रहा है। कई बार आधुनिकता के नाम पर भी लोग स्थानीय व्यंजनों को खाना पसंद नहीं करते, अतः वे कम समय में और कम खर्च में बन जाने वाले व्यंजनों को ही पसंद करते हैं। तो यहाँ पर इस पाठ से संबंधित प्रश्न और उत्तर भी खत्म होते हैं। बच्चों, आशा है आप सभी हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत भाग दो के पाठ चौदह khaan paan की badalti tasveer से संबंधित अभ्यास प्रश्न को करने के बाद इस पाठ को और भली भांति समझ पाएंगे। एनसीईआरटी class-7 के अन्य पाठों से संबंधित अभ्यास प्रश्न भी हम आने वाले समय में अवश्य पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.